Hello guys, welcome to Charapona. Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, एक साल से सीबीआई से लेकर एनसीबी से लेकर हर कोई सिर्फ एक ही काम कर रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत की इस केस में किसी न किसी एक आई विटनेस की तलाश है, जो आई विटनेस कम से कम ये कंफर्म करे कि सुशांत सिंह राजपूत की उस दिन उस बिल्डिंग में कौन-कौन मौजूद था। पर अभी तक ऐसा कोई आई विटनेस उन लोगों की हाथ पे नहीं लगा और जिसके वजह से शायद वो लोग कंफर्म नहीं हो पा रहे हैं। पर शायद हम लोग भूल चुके हैं, एक आई विटनेस ऐसा था सुशांत सिंह राजपूत की घर में ही, जो सब कुछ देखा था अपनी आंखों से। उन्होंने सारी हरकतें देखे थे कि कौन क्या कर रहे थे। भले ही वो कुछ बोल नहीं सकता, पर फिर भी उनका जो ऑब्जर्वेशन पावर है, उनका जो रिएक्शन करने का स्टाइल है, वो सबसे हटके है। जी हाँ, मैं आज बात कर रहा हूँ सुशांत सिंह राजपूत की अपना ही जो डॉग था, यानी FUDGE के बारे में। यानी तेरह तारीख से लेके चौदह तारीख तक सुशांत सिंह राजपूत की हर एक स्टेप को, हर एक मूवमेंट को रिकॉर्ड किया था खुद FUDGE नहीं। यानी FUDGE की दिमाग में वो सारे के सारे चीज रिकॉर्डेड है। यानी अगर उनके मालिक के साथ कुछ हुआ है तो फिर जिन लोगों ने उनके साथ ये कांड किया है वो सारे के सारे लोगों के साथ FUDGE कभी आसानी से और प्यार से पेश नहीं आएंगे, ये तो कोई भी बता सकता है, क्योंकि हर कोई डॉग जो कि अपनी प्रभु की एक वफादार होते हैं, उनका रिएक्शन बदल जाते हैं अगर उनके आंखों के सामने उनकी प्रभु के साथ कुछ किया जाता है तो। आखिर में हम सबको ही तो यही कहते हैं कि इंसान से ज़्यादा वफादार तो कुत्ता है। तो इस वीडियो के माध्यम से Charapona और एक कदम सुशांत सिंह राजपूत की ये जो इन्वेस्टिगेशन वाला केस चल रहा है, इस केस को आगे बढ़ा देगा। तो इससे पहले दोस्तों मैं आप सबसे विनती करूंगा कि अगर अभी तक सुशांत सिंह की जस्टिस की इस लड़ाई में आप Charapona के साथ नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके Charapona के साथ रहिए। आने वाले दिन में उनकी जस्टिस की लड़ाई में शामिल होइए, ताकि हम और आप सब एक साथ मिलके सुशांत सिंह राजपूत की जस्टिस को छीन के लेके आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों, जबकि एक साल हो चुका है सुशांत सिंह राजपूत की केस को, फिर भी अभी तक कोई भी वर्डिक्ट सीबीआई नहीं दिया है। तो क्या सीबीआई को नहीं लगता कि सुशांत सिंह राजपूत की इस केस में जो संदेह का जो लिस्ट है, जिन लोगों का नाम है, उन सारे के सारे लोगों को एक साथ एक जगह खड़ा करके FUDGE को उन लोगों के सामने छोड़ देना है और उसके बाद FUDGE का जो रिएक्शन है वो रिएक्शन रिकॉर्ड करना है और सिर्फ रिकॉर्ड नहीं, उस चीज को रिकॉर्ड करके पब्लिकली देना है और पब्लिक की ओपिनियन लेना है कि FUDGE किसके साथ क्या व्यवहार कर रहा था, FUDGE किसको देख के खुश हो रहा था या फिर किसको देख के घुर्रा रहा था, यानी डर रहा था। वो सारे के सारे चीज़ अगर रिकॉर्डेड हो जाए तो यहाँ से बहुत बड़ा एक सबूत मिल सकता है दोस्तों। इस बात को नज़रअंदाज मत करिए। वो एक अबला जीव है, पर उसकी भी एक ऐसा डेटा कैपेसिटी है जिस कैपेसिटी के माध्यम से वो उस दोषी को पहचान सकता है। तो मेन बात यह है कि अभी तक किस लिए फज का कोई बयान नहीं लिया गया, अभी तक फज को क्यों उन लोगों के सामने नहीं खड़ा किया गया जो लोग उस दिन सुशांत सिंह राजपूत के घर में रह सकते थे, यानी जो लोग डाउटफुल लिस्ट में आते हैं उन सारे के सारे लोगों को, जैसे कि मैंने बोला कि फज के सामने लाके खड़ा करने के लिए और सबका वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए, और वो वीडियो कोई डॉग एक्सपर्ट को तो दिखाना होगा ही, उसी के साथ साथ इंडिया की पूरी नागरिक के सामने वो वीडियो छोड़ देना है ताकि हर कोई देख के अपना अपना ओपिनियन डाल सके। सुशांत ने और एक कुत्ते को पाला था, पर वो कुत्ते ने तो सुशांत को बर्बाद कर दिया। सुशांत का चौदह करोड़ लेके भाग गई, उसी के साथ साथ अपने मालिक को ही पागल साबित करने में तुले हुए थी और उनके घर में और एक कुत्ता जो कि अपने मालिक के छवि के सामने रो रहा था। तो दो कुत्ते की दो छवि हम लोगों के सामने आ गया है। काश फज को भगवान जबान देते तो फिर सीबीआई को इतना देर नहीं लगता इस केस की समस्या को सुलझाने के लिए। उसी के साथ साथ सुशांत सिंह राजपूत की ये केस में बहुत सारा आई विटनेस ऐसे हैं जो लोग डर के मारे अपने आप को छुपा रहा है, क्योंकि उन लोगों के नाम भी अगर सामने आ जाएगा तो वो लोग फंस जाएंगे या फिर उन लोगों की जिंदगी में कुछ बड़ा सा मुसीबत आ सकता है जिसके लिए वो लोग मुंह नहीं खुल रहा है। पर बहुत जल्दी Charapona चैनल पे सुशांत सिंह राजपूत की एक आई विटनेस का कुछ बयान मैं आप लोगों के सामने रखूंगा ताकि आप लोग कुछ जान पाए उनके माध्यम से भी। तो बहुत कुछ आप लोगों के साथ शेयर करना है दोस्तों, बहुत कुछ आप लोगों को बताना है, क्योंकि जैसे कि हम हर टाइम बताते हैं कि हम सारे के सारे एक टीम है, यानी जो कुछ भी हम लोगों के पास आएगा हम आप लोगों के साथ वो सारे के सारे चीज़ को बांट देंगे ताकि आप लोगों तक सारे के सारे जानकारी मिलता रहे। उसी के साथ साथ सुशांत सिंह राजपूत की जस्टिस की दौर में हम सारे के सारे लोग एक साथ ही हैं। सुशांत को तो जस्टिस मिलना ही है अगर उनके साथ कुछ हुआ है तो। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है? जो फज के बारे में मैंने बताया कि फज को उन लोगों के सामने खड़ा करना है, सारे के सारे जो दोषी है उन दोषी को एक लाइन में खड़े करने के बाद उन लोगों के सामने फज को छोड़ देना है। ये जो पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया, क्या ये सही पॉइंट है? आप लोगों को क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। उसी के साथ साथ हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट का वीडियो सुशांत सिंह राजपूत की फैमिली मेंबर तक पहुंच जाए ताकि वो लोग इस चीज़ के ऊपर स्टेप ले। तो दोस्तों मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पर। टिल then सब कोई खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा। टाटा।